आपके पास google Pixel 8 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे fingerprint lock सेट कैसे कर सकते हैं आप, तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे। आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पे जाना है, डिवाइस अनलॉक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको fingerprint अनलॉक के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जो भी आपके फ़ोन का लॉक है वो एंटर कर लेंगे, अदरवाइज सेट करने का ऑप्शन आएगा तो सेट कर लेंगे। यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, I agree, start, और यहाँ पे जो आइकन है ना, इस पे आप अपना अंगूठा या फिर fingerprint ऐसे करके स्कैन कर लेंगे। तो फिंगर को आपको चारों तरफ से ऐसे घुमा घुमा के स्कैन करना है, ठीक है। ये हो गया डन। तो यहाँ पे fingerprint आप क्लिक करके रीनेम कर सकते हैं, इसको कट करके अगर कुछ और लिखना है तो, और यहाँ पे डिलीट भी कर सकते हैं। ये पहचान के लिए होता है ताकि अगर कोई और भी fingerprint ऐड करे तो आप पहचान सको कि किसी और ने ऐड किया है। डिलीट करना है तो डिलीट कर देंगे। फिलहाल के लिए मैं कैंसिल कर देती हूँ। और अब यहाँ पे आप fingerprint को देखेंगे तो यहाँ पे आइकन दिख जाएगा, क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।